अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv. दोस्तों अगर मज़ेदार खानों की बात की जाए तो ये सबको ही पसंद होते हैं, लेकिन डिलीशियस फूड बनाना हर किसी की बस की बात नहीं होती। आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में मौजूद ऐसे सस्ते शेफ्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कुकिंग को एक ब्रांड न्यू लेवल पर ले गए हैं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह के वीडियोस देखने को मिलती रहें।
दोस्तों इस बात में कोई शक नहीं है कि बारबेक्यू करना एक बहुत ही मुश्किल काम होता है। इसे करने से पहले आपका इसमें एक्सपर्ट होना ज़रूरी है, वरना आप कभी भी अच्छा बारबेक्यू नहीं बना सकते। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें कुछ दोस्त मिलकर आउटडोर बारबेक्यू कर रहे थे। अभी इनका कोयला ठीक से नहीं बना था कि इन्होंने इसके ऊपर मीट पकाना शुरू कर दिया। जैसे ही इन्होंने ऑयल लगा हुआ चिकन कोयले के ऊपर रखने की कोशिश की तो इनमें से ऑयल गिरा, जिससे कोयले में आग लग गई। देखते ही देखते आग जोर पकड़ गई और इसके शोले ऊंचे होना स्टार्ट हो गए। वेल ये आग इतनी ज्यादा हो गई थी कि इनमें से एक शख्स जल्दी से पानी का पाइप ले आया और इस आग को बुझाना शुरू कर दिया। वेल पानी डालने से आग तो बुझ गई थी, लेकिन इनके सारे चिकन का सत्यानाश हो गया था। आधा चिकन आग से जल गया था और जो बाकी बचा था इसकी कसर पानी ने पूरी कर दी थी। बहरहाल जो भी हो, इन बेचारों का दिन तो सच में बहुत खराब था। दोस्तों एक अच्छा शेफ वही होता है जो अपनी कुकिंग से लोगों को इम्प्रेस करना जानता हो, लेकिन अगर कोई अनाड़ी सुपर शेफ बनने की कोशिश करना स्टार्ट कर दे तो सीधा काम भी उल्टा हो जाता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक शख्स कुकिंग स्टंट दिखाकर लोगों को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा था। इसने पैन में अंडा डाला हुआ था और इसके नीचे एक कपड़ा भी मौजूद था। वो असल में वो इसे अपने हाथ पर रखकर पकाने की कोशिश कर रहा था। जैसे ही इसने कपड़े को आग लगाने की कोशिश की, इसके हाथ से पैन नीचे गिर गया। इसका स्टंट बुरी तरह फेल हो गया था और एंड पर तो इसकी अपनी भी हंसी निकल गई थी। वेल ये कैमरे पर कैप्चर किए जाने वाले सबसे एम्बैरेसिंग मोमेंट्स में से एक था। दोस्तों दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें कुकिंग की ABC भी नहीं आती, लेकिन फिर भी वो किचन में काम करते वक्त इस तरह स्टाइल मारते हैं जैसे वो बहुत बड़े शेफ हों। ये जो शख्स आप दिख रहे हैं ये भी ऐसे ही शोखी मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इसमें कामयाब नहीं हो सका और अपना ही नुकसान करवा लिया। असल में ये तवे पर रोटी पका रहा था और इसका दोस्त कैमरे में इसकी वीडियो बना रहा था। इसने इसे इम्प्रेस करने के लिए किसी मास्टर शेफ की तरह रोटी हवा में उछालकर पलटने की कोशिश की, लेकिन इसका ये एक्शन बुरी तरह फेल हो गया और रोटी तवे पर वापस आने के बजाय सीधा इसके हाथ के ऊपर गिर गई। मजे की बात यह है कि इसका हाथ बुरी तरह जल गया था और इसका मुंह भी देखने वाला था। वेल अब बंदा उल्टी हरकतें करेगा तो ऐसा तो होगा ही। दोस्तों एक अनएक्सपीरियंस्ड कुक की पहचान ये होती है कि वो कभी भी कोई काम ठीक से नहीं करता। वो जब भी कुछ पकाने की कोशिश करता है कोई ना कोई नुकसान जरूर करता है। ये जो शख्स आप दिख रहे हैं ये भी इन्हीं में से एक है। ये अपने नाश्ते के लिए एग फ्राई कर रहा था।
वेल, ये एग को फ्राई करते वक्त ऐसे प्रिटेंड कर रहा था जैसे ये कोई बहुत ही मास्टर शेफ है और इसे सब कुछ आता है। इसने फ्राई पैन उठाया और इसमें मौजूद अंडे को हवा में उछालकर इसकी साइड चेंज करने की कोशिश की, लेकिन इसने अंडा इतनी जोर से उछाला था कि वो पैन में वापस आने की बजाय सीधा इसके सर पर आ गिरा और सर से टकराता हुआ नीचे गिर गया। इस बेचारे के सर पर सारी जर्दी लग गई थी, इसे अंडा भी नसीब नहीं हुआ था और शो ऑफ के चक्कर में इसने अपने सर को भी गंदा कर लिया था। ये शख्स वाकई में बहुत अनलकी था। दोस्तों ये बात तो हम सब जानते हैं कि कुकर में खाना पकाने के लिए बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है। जब इसे फिक्स टाइम के बाद ओपन किया जाता है तो सबसे पहले इसके ऊपर से वेट उतारते हैं, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा भाप जमा हो जाती है और वेट उतारने से भाप आहिस्ता आहिस्ता इससे बाहर निकलना शुरू हो जाती है। फिर इसके बाद कुकर का ढक्कन खोला जाता है ताकि नुकसान ना हो। लेकिन ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इसे ये बात पता नहीं थी। ये बहुत ही हैप्पी मूड में कुकिंग कर रहा था और इसने कुकर में सालन पकाने के लिए रखा हुआ था, लेकिन इसे ये बात पता नहीं थी कि इसके अंदर कितनी ज्यादा भाप मौजूद है। इसने चम्मच से कुकर की हल्की सी भाप निकाल दी और इसके बाद इसने डायरेक्ट ढक्कन खोल दिया। लेकिन जैसे ही इसने कुकर का ढक्कन खोला, ये प्रेशर से खुला और इसमें से सारा सालन बाहर निकलना शुरू हो गया। मजे की बात यह है कि हड़बड़ी में इसने कुकर का ढक्कन भी सालन के अंदर ही गिरा दिया था। वेल, इस बेचारे को तो कुकर यूज करना बहुत ही महंगा पड़ गया। दोस्तों मज़ेदार खाने बनाना कोई आसान बात नहीं होती, इसके लिए मेहनत और एक्सपीरियंस दोनों चीज़ों की ज़रूरत होती है, वरना आप कभी भी अच्छी कुकिंग नहीं कर सकते। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें भी एक अनाड़ी कुक हॉट डॉग बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इसका तजर्बा बुरी तरह नाकाम हो गया था। इसने ग्रिल स्टैंड पर हॉट डॉग लगाए हुए थे और इन्हें कुक करने के लिए रखा हुआ था, लेकिन इस बेवकूफ़ ने स्टैंड ही उल्टा रखा हुआ था और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वो इसे लॉक करना भी भूल गया था। जैसे ही इसने मीट की साइड चेंज करने के लिए स्टैंड को घुमाने की कोशिश की, इसमें से सारे हॉट डॉग नीचे गिर गए। वेल, इस बेचारे की सारी मेहनत पर पानी फिर गया था और वो सारे हॉट डॉग नीचे गिरकर गंदे हो गए थे। वेल, इसकी ये कुकिंग तो बुरी तरह फेल हो गई थी। दोस्तों आप में से बहुत से लोगों ने घर पर माल्टे का जूस निकालकर जरूर पिया होगा। इसके लिए एक डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है जिसमें माल्टे डाले जाते हैं और ऊपर से प्रेस करने पर इनका जूस निकल आता है। लेकिन कुछ लोगों को इतना सा काम करने का भी पता नहीं होता। ये जो शख्स आप दिख रहे हैं ये भी हैंडमेड मशीन से ऑरेंज जूस निकालने की कोशिश कर रहा था। वेल, इसने इस मैनुअल जूसर में इकट्ठे ही माल्टे के 3-4 स्लाइस डाल दिए। इसे लग रहा था कि एक ही बार में सारा जूस बाहर निकल आएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। माल्टे के स्लाइस तरतीब से ना होने की वजह से इनमें से एक घूंट भी जूस नहीं निकला। वेल, जब बंदे को ढंग से काम करना ना आता हो तो इसे उसमें उंगली नहीं करनी चाहिए। दोस्तों कुकिंग से रिलेटेड किसी भी काम को बहुत ही एहतियात और ध्यान से किया जाता है। अगर ऐसा ना किया जाए तो वो काम हमेशा उल्टा हो जाता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक औरत चावलों वाले जार से चावलों को कुकर में डालने की कोशिश कर रही थी। इसके ऊपर एक होल बना हुआ था जिससे चावल बाहर निकल रहे थे।
लेकिन इसने नोटिस ही नहीं किया कि जार का ढक्कन भी लूज है। ये जार को हिला हिला कर चावल बाहर निकालने की कोशिश कर रही थी कि अचानक वो ढक्कन भी नीचे आ गया और इसमें से सारे चावल नीचे गिर गए। वेल, इस औरत का दिन तो सच में बहुत ख़राब था। दोस्तों, दुनिया में बहुत से ऐसे मुल्क हैं जहां पर मछली के अलावा दूसरे सी एनिमल्स भी पकाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर केकड़े और झींगे वगैरह। ये बात तो बच्चे भी जानते हैं कि किसी भी जानवर को पकाने से पहले इसे मारना ज़रूरी होता है। लेकिन क्या आपने कभी किसी शख्स को जिंदा केकड़ा पकाते हुए देखा है? ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक शख्स जिंदा लॉबस्टर पकाने की कोशिश कर रहा था। इसने उसे बाल्टी में डाला हुआ था और अब वो इसे कुकर में उंडेल रहा था। लेकिन जैसे ही इसने लॉबस्टर कुकर में डालने की कोशिश की, वो हाथ पांव मारना शुरू हो गया और कुकर से बाहर आ गया। हालांकि इसने कुकर के ऊपर ढक्कन लगाने की भी कोशिश की थी, लेकिन इसने ढक्कन भी नीचे गिरा दिया और कुकर से बाहर आ गया। मजे की बात यह है कि जब ये जिंदा केकड़ा कुकर से बाहर आ गया तो इसकी चीखें निकलना शुरू हो गई। ये सच में हमाकत है। दोस्तों, अगर बारबेक्यू की बात की जाए तो ये हर किसी को ही पसंद होता है। ख़ासतौर पर जब आउटिंग पर जाकर बारबेक्यू बनाया जाए तो इसका मज़ा और फन डबल हो जाता है। लेकिन कुछ लोगों को ये फन बहुत ही भारी पड़ जाता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें कुछ दोस्त बारबेक्यू पार्टी करने के लिए घर से बाहर आए हुए थे। इनके पास सिलेंडर, चूल्हा और बर्तन सारी चीज़ें मौजूद थी, लेकिन सिर्फ इन्हें पकाने का तरीका नहीं आता था। इन्होंने मीट के ऊपर ढक्कन देकर इसे कवर किया हुआ था और नीचे आग जल रही थी। अचानक इसमें से बहुत ज्यादा धुआं निकलना शुरू हो गया। जैसे ही इन्होंने ढक्कन को ऊपर उठाया, नीचे बर्तन में आग लगी हुई थी। मजे की बात यह है कि इस आग ने इनके सारे तिक्के जलाकर राख कर दिए थे। वह इनकी ये पार्टी तो बुरी तरह फेल हो गई थी।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।